इसके फ्रूट को आप तोड़िये और मैं भी तोड़ता हूं और उसके बाद जो है इसका खाके टेस्ट बताएंगे फ्रूट यह देख सकते हैं फ्रूट फ्रूट दिखाईए 200-500 ग्राम है बिल्कुल क्लोज अप में दिखा रहा हूं यह देखिए देखिए दोस्तो कितना हुआ थि यह दोस्तों आज के इस वीडियो में मैं मrementाटा की सामने और आप रैटि देख रहे हैं इसके फ्रूट को हारवेस्ट करके आप लोगों को दिखाऊंगा इस stepping करके आप लोगों को दिखाऊंगा आज के इस वीडियो में मैं इस सेट्रस प्लान्ट के फूट को हारवेस्ट करके आप लोगों को दिखाऊंगा और इस के फूट का टेस्ट भी बताऊंगा कि ये खाने में कैसा है ताकि आप लोगों को सही जानकारी स्वर्याटी के बारे में पता चल सके चैनल पर जो लोग फर्स टाइम विजिट कर रहे हैं चैनल को सब्सक्राइब कर लें साथ में बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि गाडनिंग समान दी मैं जो भी वीडियो चैनल पर अपलोड करूँ उसकी नौटिफिकेशन आपको टाइम टाइम से मिल सके अगर इस वीडिय मेरे पास एक फूट का आया था यह जो ब्लांट देख रहे हैं और यह अभी नए प्लान्टेशन है और इसमें डेखिए यह फूट एक मेने ले लिया था देखने के लिए कि छोटे पौधे में फख़ल पकड़ता है या नहीं पकड़ता है और वह सामने आप प्लांट दे और घंबे में मिट्टी भी दिखा दीजिए कि मिट्टी कितनी है अब आस में आके दिखादीजिए और इसमें ज्यादा मिट्टी मैंने बहर रखी है फिरहाल और नारमल मित्ती है और इसमें वर्मी कंपोस्ट का मैंने प्रियोग किया है नीम खली का प्रियोग किया है और बीच वीच में सरसो की खली का ड्राइप पॉडर मैंने प्रियोग किया है प्लांट की हाइट काफी हो गई है आप समझ सकते हैं कि इतना बड़ा पौदा आया थ इसमें PANCH से ज्यादा फूट लगे थे लेकिन इसमें जो है सारे फूट गिर गए और इसमें 5 फूट गूपाय थे और जबकि इसमें हर्वेस्ट हो चुके हैं और इसमें दो फूर्ट देख सकते हैं बचे हुए हैं और साइज भी बहुत बढ़िया आगया है दोस्तों अब मैं आपको बताता हूं इसकी वराइटी कौन ची है यह है बारी बन स्वीट माल्टा और इसका स्वाद मैं पिछले साल मैं अपने वीडियो में खागे दिखाया था काफी स्वीट होता है और क्योंकि मेरे गार्डन में इस बर फिर से तैयार हो गया है तो मैं मैं चाह रहा था कि आपके सामने भी इसका फूर्ट मैं खाके टेस्ट करके आप लोगों को दिखाऊं ताकि आप लोगों को भी मोट क्वाद खटा होता है तो इसलिए मैं आपको बताना चाहता हूं जह बरीवन सूइंट माल्टा है और मेरे पास माल्टा की कई वराय्टी है लेकिन ये वराय्टी मुझे बहुत पसंद है और साल में यही बार फल आता है और जनवरी में मैं फ्लावरिंग होती है अमने आपको जरनी बता रहा हूं जनवरी में इसमें फ्लावर आया था और इसमें करीब 20 के आसपास छोटे छोटे फल लगे थे और प्लांट इतना मजबूत नहीं था और इसी वज़े से प्लांट ने जितने फ्रूट इसके ऊपर रोकने चाहे थे उतने रोके बाकी हर्वेस्ट कर लेना चाहिए इसका फ्रूट अपने आप तूटके नहीं गिरता इसलिए मैं बोलता हूं जब यह मालता का फ्रूट पक जाए तो हर्वेस्ट कर लीजिए क्यों कि इसमें जो रस होता है अगर ज्यादा देर कर रहेंगे तो सूखने भी लगता है तो अब हम बिना देरी करते हुए इसके फ्रूट को हर्वेस्ट करेंगे तो इसके लिए मैं अपनी बेटी हंचिका को बुला रहा हूं आप देख सकते हैं कि इसमें दोनों फ्रूट तयार हो चुके हैं और इसकी हर्वेस्टिंग अब हम लोग करेंगे यह मेरी बेटी हंचिका मेरे स और इसके फूट को आप तोड़िये और मैं भी तोड़ता हूं और उसके बाद जो है इसका खाके टेस्ट बताएंगे सभी वीवर्स को यह देख सकते हैं दोस्तों बारिवन सुट मालता का फूट यह देख सकते हैं फूट फूट दिखाईए साइज जो है करेब इसका 200-500 ग जोर है और इसकी ग्रोथ भी रूख गई है तो इस कारण से मैं इस छोटे से फूट की भी हर्वेस्टिंग कर लूँगा और यह भी छोटे पर ही पक चुका है दिखी दवा के मैं देख रहा हूं यह देखिए तो यह छोटा बारिवन मालता हो गया और साथ में यह फूट ह हो गये और जब कभी भी आप किसी भी फूट की हर्वेस्टिंग करें मैं सभी देखने वालों को बोल रहा हूं तो जो फूट है वो अच्छी तरीके से दोलें चाहें बाजार से आई हूं और चाहें कहीं से भी आए हो तो आपको छोड़ना नहीं हो नहीं तो इसका और जाएगा अब आपके सामने में स्ब्रूट को कट खरके दिखा रहा हूं यह देखिए जी कि देखिए वी अरड़ कि देखिए जोस्तों कितना खुब सूरत है यह देख सकते हैं आपके मुमें पानी आ जाए इतना खुब्सूरत है और छिलका बहुत मोटा नहीं होता है वारीवन स्वीट माल्टा का मेरे पास इंडियन मुसम्मी का भी देखिए यह बगल में यह इंडियन मुसम्मी का भी फ्रूट लगा हुआ है टीन के कंटेनर में औ फ्रूट में जो उता है वह सूथा ड़ांता नहीं है और इसकी knit उतो वती है कि यह अपने टां से मैंस्याहित हुआ है और स्कों माय स्वीट माकर inks कि आपके सामने यह फ्रूट आपके श्राइर आपको बताऊं गा Commission ये खाने में कैसा है और आप देख सकते हैं ये फुरूट कितना खुब्सूरत है कोई भी दाग धबा नहीं है और इसे हम टेस्ट करके आपको बताएंगे लोगतों आपको मैं बता दूं कि इसका फुरूट बिल्कुल भी खट्ता नहीं है सितंबर का महिना चल लहा है यानि कि ये लास्ट समय चल लहा है और ये वीडियो बन रहा है 28 सितंबर संदो हजार तेईस को यकीन मानिए अगर आपको माल्टा की गर कोई वराइटी लगानी है टेरेस गारण में ड्रॉप वराइटी लगानी है तो बारिवन स्वीट माल्टा बेस्ट आप्सन है इसके साथ में मैंने एक फूट की और टेस्टी पिसले साल की थी वो था वियतनाम माल्टा दोस्तों वियतनाम माल्टा भी बेस्ट आप्शन है और इससे साइज में बड़ा होता है करीफ चार सो ग्राम का होता है उसका भी मैंने रिव्यू किया हुआ है अपने चैनल पर अगर जो लोग चाहते हैं कि उनके हां साल में दो बार यह माल्टा की व्रैट्टी फल दे तो वियतनाम म हमारे वीवर्स को जोनल बताएं मैंने बहुत मीथा है और चैनल सभी नहीं है तो यकेन मानिये ब्लकुल भी खटा नहीं होता है बारिवन सुट माल्टा अकने के बाद बहुत ही मीथा होता है और यह कामर्शियल रैटी आ आज के इस वीडियो में मैंने बारिवन स्वीट माल्टा के फ्रूट को हर्वेस्ट किया और उसके फ्रूट का स्वाद आप लोगों को बताया आशा करता हूँ यह वीडियो आप सभी दोस्तों को पसंद आएगा अगर यह वीडियो आप सभी दोस्तों को पसंद आए इस वी के बारे में लोगों को सही जानकरी प्राप्त हो सके मिलते हैं नए टॉपिक से नए वीडियो में सभी दोस्तों का अंतर वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद नमस्कार